हेलो एवरीवन, तो जैसे कि आपको मालूम है 17, 18 और 19 जुलाई वाला जो एग्ज़ाम है उसको रीशेड्यूल करा गया था, जो अभी सिचुएशन अराइज हुई थी दिल्ली में उसकी वजह से, और उसकी नई डेट भी आज सुबह मैंने आपको इन्फॉर्म कर दी थी। 17 वाला 26 को होगा, अब 18 वाला एक एक अगस्त को होगा और 19 जुलाई वाला 2 अगस्त का होगा। तो अब इन नई डेट्स के अकॉर्डिंग जो Revised Admit Card हैं वो आना शुरू हो गए हैं। जी हाँ, आप लोगों का SOL का जो नया Admit Card है, Revised Admit Card है, जिसमें ये डेट्स आपकी मेंशन रहेंगी कि जो एग्ज़ाम आपका कैंसिल हुआ था उसकी दोबारा से डेट आपको अब दिख जाएगी आपके Admit Card में, वो आप सेम लिंक से डाउनलोड कर सकते हो। Admit download, Admit Card download करने के लिए अगेन आपको कंटिन्यू टू वेबसाइट पे जाना है, डिस्क्रिप्शन में वैसे भी लिंक है और सबसे ऊपर ही आपको यूजी एग्जामिनेशन करके Admit Card का लिंक मिल जाएगा। यहाँ SOL का रोल नंबर डालिए, इस कैलेंडर की मदद से अपनी डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कीजिए, अपना नाम लिखिए और शो बटन पे क्लिक करके Admit Card नया वाला डाउनलोड कर लीजिए। और ये मैं आपको एक Admit Card दिखा भी देता हूँ। ये Ba Honours का Admit Card है। ये देखिए आपका जो एग्ज़ाम जो कि 1 अगस्त में शेड्यूल होता वो डेट यहाँ पर अब रिफ्लेक्ट हो गई है, ठीक है। बाकी जो डेट्स थी वो एज इट इज़ आप लोग यहाँ पर देख सकते हो, ठीक है। इसके अलावा एक मैं आपको Bcom प्रोग्राम का भी Admit Card दिखा देता हूँ। तो ये लीजिए, ये बी ए, ये Bcom प्रोग्राम का Admit Card है। देखिए बी ए प्रोग्राम और Bcom ऑनर्स वाले बच्चों का तो कुछ फ़र्क पड़ेगा नहीं, क्योंकि उनके एग्ज़ाम वैसे भी 22 या 23 जुलाई से शुरू थे, तो वो तो एज इट इज़ डेट है। तो और इसके अलावा Ba ऑनर्स का दिखा दिया मैंने आपको Admit Card, Bcom प्रोग्राम का भी दिखा दिया एज अ प्रूफ कि हाँ जी जो न्यू डेट हैं आपकी Revised डेट्स के अकॉर्डिंग वो Admit Card अपडेट हो गया है, जो कि आपके सामने विजिबल भी होगा, आप लोगों को दिख रहा होगा इस वक्त, ठीक है। तो ये जो लेटेस्ट अपडेट थी दोस्तों। अब दिक्कत ये है कि एक परेशानी ये उठ गई है, चारों एग्ज़ाम एक साथ पढ़ रहे हैं, 25, 26, 27, 28, ट्यूसडे, वेडनेसडे, थर्सडे, फ्राइडे। तो इसको लेके काफ़ी बच्चे फ्रस्ट्रेट हो गए हैं कि अब क्या करें जी। खैर कुछ कर तो सकते नहीं हैं, जो डेट आपकी आ गई है उसी के अकॉर्डिंग आपको एग्ज़ाम देने होंगे। बाकी अगेन चीज़ों का ध्यान रखिएगा, Admit Card का प्रिंट आउट और जो आपका एक गवर्नमेंट आईडी प्रूफ है, आधार कार्ड, वो ज़रूर से लेकर जाइएगा एग्ज़ाम हॉल में। इसके अलावा जितने भी बजे का आपका एग्ज़ाम है, जिससे यहाँ पर 2:30 बजे का है, तो मैक्सिमम लेट एंट्री 3 बजे तक, यानी कि आधे घंटे देर तक ही अलाउड है। इसके अलावा एग्ज़ाम हॉल के अंदर जो अटेंडेंस शीट आपको दी जाती है, जिस पर इन्विजिलेटर सिग्नेचर करवाता है, वहाँ सिग्नेचर करते वक्त बहुत ही सतर्क रहें। अगर इन्विजिलेटर भूल जाता है तो आप खुद से उनको याद दिलाएं कि सर जी मैंने सिग्नेचर नहीं करा। कई बार बच्चा लेट पहुँचता है तो वो भूल जाता है जल्दबाजी में पेपर के टेंशन की वजह से। तो इस चीज़ का ध्यान रखें कि सिग्नेचर आपको प्रायोरिटी बेसिस पर वहाँ पर करके आने ही हैं, ठीक है। बाकी best of luck for your exam, thank you.